हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। अभी अभी दोस्तों बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है दिल्ली पुलिस कांस्टेबल ड्राइवर की रिजल्ट को लेकर। यहां पर आप लोग देख सकते हो रिजल्ट जारी हो गया है। साथ ही आप लोगों को ये तो पता चल चुका होगा कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की भी रिजल्ट कल ही जारी हुए थे। अब केवल बचे हैं assistant wireless operator, tele printer operator की भर्ती। दोस्तों उसका भी रिजल्ट कब तक आएगा पूरी इन्फॉर्मेशन मैं स्टेप बाय स्टेप इन्फॉर्म करूँगा। चलिए यहाँ पर पहले देख लेते हैं कि कांस्टेबल ड्राइवर का कितना कटाप गया और फाइनल कितना आप लोगों का जब कटाप बनेगा तो कितनी इंक्रीमेंट उसमें देखी जा सकती है। तो बने रहिए दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं की हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। जैसे ही नोटिस डाउनलोड करोगे कुछ इस तरीके का दोस्तों नोटिस आप लोगों के सामने ओपन होगा। इसमें पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन दी गई है कि कितने स्टूडेंट क्वालिफाई हुए और कितना कटाप गया है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो भी कटाप हमारे द्वारा इन्फॉर्म की गई थी बिल्कुल वही कटाप देखने को मिला है। यानी ओबीसी वालों को हमने बताया था कि 49 या 48 के आसपास रहेंगे कटाप, तो उतना ही आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसके अलावा ईडब्ल्यूएस वालों की बात किया जाए तो 42 नंबर के आसपास दोस्तों कटाप बना है। एससी वालों की बात किया जाए तो 41, एसटी वालों की बात किया जाए तो उनचास, ओबीसी वालों को भी उनचास ही कटाप देखने को मिले हैं। ओवरऑल कैंडिडेट कितने क्वालिफाई किए गए हैं उसकी बात किया जाए तो पच्चीस हज़ार छः सौ बारह कैंडिडेट। एक सर्विसमैन की कितना गया है कटाप, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो तीस तीस नंबर पर, यानी मिनिमम क्वालिफाई नंबर जो मांगा गया था उतना ही कटाप गया है। खैर सबसे इंपॉर्टेंट बात ये भी बताई गई है इसमें, representation received from the candidate with the regards to आपका रिजल्ट किस तरीके से आया हुआ है, आप क्वालिफाइड हो, नॉन क्वालिफाइड हो, फाइनल आंसर की कितना है। दोस्तों सब कुछ आप लोगों को 13 जनवरी से लेकर 25 जनवरी तक ऑफिशियल वेबसाइट पर शो होगा। कहने का मतलब है स्कोर कार्ड वगैरह आप लोग चेक कर पाओगे 13 जनवरी से लेकर 25 जनवरी तक। अब बात कर लिया जाए कि कितना नंबर आपका फाइनल बढ़ सकता है अगर इस कटाप के अकॉर्डिंग मानी जाए फाइनल कटाप। दोस्तों करीब आपका 5 से 7 नंबर या फिर मैक्सिमम 10 नंबर तक बढ़ेंगे, उससे ज़्यादा नहीं। आप लोगों को मैं ओवरऑल बता दूं, अगर 10 नंबर इससे ज़्यादा है तो बिल्कुल आप लोग टेंशन फ्री होकर अपनी प्रिपरेशन आगामी जो भी प्रोसेस होने वाली है पीईएमटी या फिर ट्रेड टेस्ट, उस पर फोकस कीजिए। सर्विसमैन वालों का भी कट ऑफ 5 से 7 नंबर अगर ज़्यादा है तो आप लोग डेफिनेटली फाइनल सिलेक्शन पा लोगे। अब आपकी बात किया जाए assistant wireless operator, tele printer operator की कब आएगी रिजल्ट, ये दोनों रिजल्ट तो आ गया, एक सप्ताह के अंदर डेफिनेटली रिजल्ट घोषित हो जाएंगे, क्योंकि परीक्षा भी करीब 10-15 दिन के आसपास तीनों की कंडक्ट कराई गई थी और तीनों रिजल्ट दोस्तों बैक टू बैक आप लोगों को देखने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएंगे। तो कोई भी और इन्फॉर्मेशन आएगी डेफिनेटली इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो चलिए दोस्तों।